विदिशा जिले के गंज बासुदा में भगवान और भक्त के बीच रद्दा और आस्था का संबंध कैसा और क्या होता है या जगनात महाप्रभू की 40 दिन की यात्रा पूरी होने के बाद बुधवा नगर आगमन पर उनके स्वागत में उम्रे जन सेलाप को देखने में मिल महिनों से आनंद उत्सव और उमंग के छणों के इंतिजार में बेठी हजारों आखे आज अपने भगवान को एक नजर करीब आते देख भाव विवर हो गई शोहर के हरवर्ग संगठनों ने स्वागत में ऐसे पलक फावड़े बिछाए कि रास्ते जाम हो गए और चारों और जैजगनात के जैकारों से आस्था का सेलाब उमरता हुआ दिखाई दिया अभुत पूर्व स्वागत के साथ आस्ता और भक्ती के ग्यारा किलोमेटर का यह सफर ऐसा रहा कि भगवान को अपने धाम एस्टेशन रोड इस्थीत नोलखी मंदीर तक पहुशने में 15 घंटे से अधिक का समय लग गया महाप्रभू के नगर में मंगल आगमन की शुब घड़ी ऐसी नजराई कि स्वागत करते हुए ना हात रुके और ना ही जगनात का भात पाते भक्तों का मन भरा भगवान जगनात के स्वागत की इस बेला में सुबर से दोफर उई और दोफर से शाम होते होते रात कब आगई पता ही नहीं पड़ा रास्ते भर भंडारे में जिसे जो जो भी मिला सभी ने दिल से पाया उडिसा जगनात पूरी से भगवान जगनात महाप्रभू ने बहन सुभद्रा जी, बड़े भाई, बलभद्र जी और 40 पदी आत्यों के साथ 1200 किलो मिटर और 40 दिन का सफर तै करके बुधवार को नगर में धूमधाम और गाजे बाजे के साथ प्रवेश किया विदीशा से आसे सहले की रिपोर्ट हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले